आप रिश्रिवास तो जैसा कि डेली उस्कूल होंवर्क आप इस चानल पर देख सकते हैं तो आज का होंवर्क स्टार्ट करते हैं First subject है Math और Math में आज बच्चों को कराया जाएगा activities तो आप भी अपने बच्चों को इंदिस टैप activities मेग करके देंगे तो यहाँ पर मैंने दिया हुआ है circle the given number of things यहाँ पर जो number दिये हुए है उसको बच्चों को जितने यहाँ पर number होंगे उतने ही बच्चों को things पर circle करना है जैसे कि यहाँ पर 8 है तो 8 balls पर बच्चे circle करेंगे इंदिस टैप count करेंगे 1,2,3 और always remember जब बच्चे count करते हैं तो कुछ बच्चे बहुत fast count करते है 1,2,3 फे जिससे उनकी counting राम हो जाती है तो आपको बताना है बेटा slowly slowly count करो 1,2,3,4,5,6,7,8 तो हमें 8 पर ही circle करना है तो क्या करेंगा बच्चा 1,2,3,4,5,6,7,8 तो कितने पर circle किया बच्चे ने? 8 balls पर circle करा है इसी तरह से 5 है तो 5 triangles में की है तो 5 पूरे 5 पर बच्चा circle कर देगा इसी तरह से lollipops में कर देंगे आप और 7 lollipops बच्चे को count करके circle करना होगा इसी तरह से pencil में कर देंगे आप 6 तो बच्चे को 6 mansions पर circle करना होगा इसी तरह से flowers, ducks, make कर देंगे आप बच्चों को और जितने number होगे उतने number पर बच्चों को उतने things को circle करना है then after next activity has count and write ये तो definitely हर बच्चे में कहते हैं ये बच्चे को जरूर आना चाहिए क्योंकि count and write बच्चे को exam में जरूर आता है ये activities to school में कराई जाती है तो ये आपको उपने बच्चों को बहुत अच्छी तरह से सीखाना होगा तो count and write मैंने बताया था जै सारी जल्ली count करने में हमेशा wrong हो जाता है इसलिए आराम से बच्चे count करेंगे 1,2,3,4,5,6 तो बच्चे को हैं पे 6 number write कर देना होगा जब ज़्यादा numbers के होती है जब ज़्यादा चीज़े होती है तो कैसे बच्चे count करेंगे तो क्या होता है बच्चे confused हो जाते हैं तो 10 और फिर से काट करेंगे बच्चे यहाँ पर जितना count करने के बाद number आता है वहाँ पर यहाँ राइट कर देंगे 10 है तो 10 तो in this type as as you can see in this type as देंगे आप बच्चो को count and write करने के लिए बच्चे यह इसे count करेंगे और write करेंगे जैसा कि हम English subject में बच्चों को opposite words की practice करा रह करते रहेंगे तो आर अगेन मैंने बच्चों को opposite words write करने के लिए है तो यहाँ पर फिर बच्चे इसे अगर पूरा उन्हें learn हो गया होगा तब हो accurate write कर देंगे बट अगर उन्हें नहीं learn होगा तो फिर से उन्हें learn करके यहाँ पर write करना होगा tall का, big का, old का, happy का, fat का, hot का, up का, in का, good का, near का, right का, rich का, dry का, day का दें आफर बच्चों को magic करने के लिए आप इंदिस type दे देंगे, dry, dry, tall, fat, old, big, rich and then इस तरह से, इस साइड write करेंगे, poor, small, young, weight, short, night, ant एक बार repeat आप देख लेंगे इसको अगें, क्योंकि poor, small, young, weight, short, night यहाँ मैंने repeat कर दिया था तो इसी ध्यान मत दीजिए, आप thin write कीजिए, t-h-i-n, thin okay, t-h-i-n, thin, then next subject है Hindi, next subject है Hindi, हिंदी में बच्चों को चार बन वाले हम बच्चों को अभी सिखा रहे हैं, practice करा रहे हैं, तो आज मैंने कुछ pictures दी हैं, जिसे बच्चे recognize करके write करेंगे, क्योंकि इसके हम practice today करा चुके हैं, आज हम बच्चों को देंगे कि बच्चे अपने आप इसे write करें, पहचाने और अपने आप उस word को write करें, जैसे कि अधरक है, अजगर है, अचकन है, दमकल है, थरमस है, कटहल है, बरगद है, आप बच्चों को write करने दीजीगा, देखेंगा, क्या बच्चे इसे recognize करके write कर पा रहे हैं या नहीं, अगर नहीं write कर पा रहे हैं, तो उसे दुबारा इस चीज़ की practice कराएंगे, और वीडियो अच्छा लगे, तो like कीजे, share कीजे and subscribe कीजे, thank you for watching